नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। tgt hindi 2004 का solved paper है, तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग और भी प्रीवियस ईयर tgt hindi का solved paper देखना चाहते हैं, यानी 2021 तक का, तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है tgt hindi, और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो वहां से पिछले ईयर्स के भी आप लोग पेपर देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला क्वेश्चन इसमें देहाती दुनिया के रचनाकार हैं, तो देहाती दुनिया के रचनाकार कौन है? शिव पूजन सहाय। दूसरा क्वेश्चन है गेहूं और गुलाब की रचना विधा है, तो ये है, इनमें से हो जाएगा कोई नहीं। ये रामवृक्ष बेनपुरी की है, एक लिखित रेखा चित्र है, रेखा चित्र ऑप्शन में नहीं दिया है, इनमें से कोई नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर चार है, आवारा मसीहा किसकी जीवनी है? तो आवारा मस, मसीहा किसकी जीवनी है पूछा जा रहा है, तो ये है शरत चंद्र की। क्वेश्चन नंबर पांच है, मेरी जीवन यात्रा किसकी आत्मकथा है? तो ये है राहुल सांकृत्यायन का। क्वेश्चन नंबर पांच है, देखिए क्वेश्चन नंबर पांच दो बार आ गया है, एक ही पांच हो, यहाँ पर चार होना चाहिए था, मेरी यात्रा। क्वेश्चन नंबर पांच देखिएगा, आधा गांव के लेखक हैं, तो आधा गांव के लेखक कौन है? तो ये है राही मासूम रजा। क्वेश्चन नंबर छह है, हिंदी में शिकार साहित्य के अप्रितम लेखक हैं, तो इसके अप्रितम लेखक पूछा जा रहा है, तो ये थे श्रीराम शर्मा। क्वेश्चन नंबर सात है, निम्नलिखित में से तार सप्तक में कौन कवि शामिल नहीं था? तो इसमें थे रामधारी सिंह दिनकर। क्वेश्चन नंबर आठ है, एक बूंद सहसा उछली की रचना विधा है, तो ये विधा किसकी है? यात्रा वृत्त है। क्वेश्चन नंबर नौ है, चारु चंद्रलेख के उपन्यासकार हैं, तो चारु चंद्रलेख के उपन्यासकार कौन है? तो ये हजारी प्रसाद द्विवेदी है। क्वेश्चन नंबर दस है, गली आगे मुड़ती है के लेखक है, तो इसके लेखक है शिव प्रसाद सिंह। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, पृथ्वीराज की आंखें शीर्षक नाटक के रचयिता हैं, तो इसके रचयिता हैं राम कुमार वर्मा। क्वेश्चन नंबर बारह है, कुआनो नदी कविता संग्रह के कवि हैं, इसके हैं सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। क्वेश्चन नंबर तेरह है, आत्महत्या के विरुद्ध कविता संकलन के कवि हैं, इसके हैं रघुवीर सहाय।
क्वेश्चन नंबर चौदह है, धर्मयुग पत्रिका के यशस्वी संपादक थे। तो इसके संपादक थे धर्मवीर भारती। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, भारतेंदु युग और हिंदी भाषा के विकास परंपरा के लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक हैं रामविलास शर्मा। क्वेश्चन नंबर सोलह है, श्रीलाल शुक्ल की रचना है। तो श्रीलाल शुक्ल की रचना है राग दरबारी। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, स्वार्थ का विलोम होगा। तो स्वार्थ का विलोम होता है परमार्थ। क्वेश्चन नंबर अठारह है, कनक कनक ते सौगुनी मादकता अधिकाय में कौन सा अलंकार? तो इसमें यमक अलंकार है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, निम्नलिखित में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। तो इसमें शुद्ध शब्द का चयन पूछा जा रहा है उन्नीस नंबर में, इसका राइट आंसर हो जाएगा परिपार्श्विक। क्वेश्चन नंबर बीस है, ध्वन्यालोक किस तत्व से संबंधित ग्रंथ है? तो ये है ध्वनि से। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में किस विषय का वर्णन है? तो इसमें विषय पूछा जा रहा है तो वह हिंदी भाषा के विकास से संबंधित निर्देश। क्वेश्चन नंबर बाईस है, कौन सा शब्द गंगा का पर्यायवाची नहीं है? तो गंगा का पर्यायवाची नहीं है, वह है सरिता। क्वेश्चन नंबर तेईस है, निम्नलिखित में से कौन मार्क्सवादी विचारधारा का आलोचक नहीं है? तो वह है विजय देव नारायण शाही। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, अनुप्रिया कनुप्रिया के लेखक हैं। तो कनुप्रिया के लेखक का नाम है धर्मवीर भारती। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, नए इलाके में किसकी काव्य कृति है? तो नए इलाके में जो है अरुण कमल की काव्य कृति है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, इनमें से कौन आंचलिक उपन्यासकार हैं? तो आंचलिक उपन्यासकार पूछा जा रहा है तो वह है जैनेन्द्र कुमार। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, पाल मोगरा का स्कूटर कहानी के लेखक हैं। पाल गोमरा है, स्कूटर कहानी के लेखक हैं, तो इसके लेखक हैं उदय प्रकाश। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, निषाद बांसुरी की रचना विधा है, तो ये है एक ललित निबंध। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, टेढ़े मेढ़े रास्ते के लेखक हैं, तो टेढ़े मेढ़े रास्ते के लेखक हैं भगवती चरण शर्मा, वर्मा है भगवती चरण वर्मा। क्वेश्चन नंबर तीस है, इंदुमती कहानी के लेखक हैं, तो इसके लेखक हैं किशोरी लाल गोस्वामी। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, बुद्ध का कांटा कहानी के लेखक हैं।
बुद्धू का कांटा, यहाँ पर बुद्ध नहीं होगा, ये बुद्धू है। बुद्धू का कांटा कहानी के लेखक हैं, तो इसके लेखक हैं चंद्रधर शर्मा गुलेरी। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, कमल नयन में कौन सा समास है? तो इसमें जो है बहुव्रीहि समास है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, ला, हानि लाभ में कौन सा समास है? तो हानि लाभ में जो है आपका इनमें से कोई नहीं होगा, तो हानि लाभ में द्वंद्व समास है, ऑप्शन नहीं दिया है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, न नौ मन तेल होगा न और न राधा नाचेगी, यानी नौ नौ मल तेल होगा और न राधा नाचेगी, इसका अर्थ पूछा जा रहा है, इसका अर्थ होगा असंभव कार्य। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, निम्नलिखित में से लोक्तियों को चुनना है, इसमें से कौन सी लोक्तियां हैं या लोक्ति है? तो इसमें चौथा है अधजल गगरी छलकत जाए। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, दुआई वाला सॉरी दुलाई वाली किस विधा की रचना है? तो ये है कहानी है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, भूल गलती कविता के कवि हैं, तो भूल गलती कविता के कवि का नाम है मुक्तिबोध। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, निम्नलिखित में से कौन सा उपन्यास नागार्जुन का नहीं है? तो वह है परती परिकथा। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, जुलूस उपन्यास के लेखक हैं, तो इसके लेखक हैं फणीश्वर नाथ रेणु। क्वेश्चन नंबर चालीस है, बकरी नाटक के रचयिता, तो इसके रचयिता है सर्वेश्वर लाल दयाल सक्सेना। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, संस्कृति के चार अध्याय किसकी रचना है? तो ये है दिनकर की, दिनकर यानी रामधारी सिंह दिनकर की। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, निम्नलिखित में से किस कृति के लेखक रामविलास शर्मा हैं? तो वह कृति है भाषा और समाज। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, निम्नलिखित में से किस लेखक की ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला है? नागार्जुन को। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, मगध कविता संग्रह के रचयिता पूछा जा रहा है इसमें, तो इसमें आंसर हो जाएगा श्रीकांत वर्मा। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, निम्नलिखित में से कौन सा छंद दोहा का विपरीत छंद है? तो वह है इनमें से कोई नहीं। दोहा का विपरीत छंद होता है सोरठा, सोरठा ऑप्शन में नहीं दिया है। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, काला जल का कथानक किस समस्या से संबंधित है? तो ये संबंधित है सांप्रदायिकता से। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, नेताजी कहिन के लेखक हैं, तो इनके लेखक हैं मनोहर श्याम जोशी। चौपाई छंद में मात्राओं की संख्या होती है, तो इसमें होता है सोलह। क्वेश्चन नंबर उनचास है, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य को चुनिए, तो शुद्ध वाक्य इसमें होगा आपका राम ने रोटी खाई है। क्वेश्चन नंबर पचास है, निम्नलिखित शब्दों में शुद्ध शब्द को चुनिए, तो शुद्ध शब्द इसमें हो जाएगा आपका संन्यास। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, निम्नलिखित उपन्यासों में प्रेमचंद का अंतिम उपन्यास है, तो इनका अंतिम उपन्यास है गोदान।
क्वेश्चन नंबर बावन है सुमेलित करने वाला, चलिए इसको सुमेलित करते हैं। शेखर एक जीवनी के लेखक है अज्ञेय। अशोक के फूल इसके लेखक है हजारी प्रसाद द्विवेदी। क्या लिखूं क्या याद करूं, हरिवंश राय बच्चन। इस प्रकार ये सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, अनंत का सही संधि विच्छेद होगा, तो इससे सही संधि विच्छेद अन प्लस अंत। क्वेश्चन नंबर चौवन है, बाल्टी कैसा शब्द है? तो बाल्टी जो है एक प्रकार का विदेश शब्द है। क्वेश्चन नंबर पचपन है, ब्रज भाषा है, तो ब्रज भाषा क्या है? तो ये के पश्चिमी हिंदी है। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, नासी केतोपाख्यान के लेखक हैं, तो इसके लेखक का नाम है सदल मिश्र। क्वेश्चन नंबर संतावन है, शकुंतला नाटक का खड़ी बोली गद्य में अनुवाद किया, तो ये अनुवाद किया गया है राजा लक्ष्मण सिंह ने। क्वेश्चन नंबर अंठावन है, भारतेंदु ने अपना बलिया वाला ऐतिहासिक व्याख्यान दिया था, तो बलिया वाला ऐतिहासिक व्याख्यान दिया था ये पूछा जा रहा है, तो अठारह सौ चौरासी ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, परीक्षा गुरु उपन्यास के लेखक हैं, तो परीक्षा गुरु उपन्यास के लेखक कौन है? तो ये हैं लाला श्रीनिवास दास। क्वेश्चन नंबर साठ है, भारतेंदु युग का केंद्रीय विधा है, ये है नाटक। क्वेश्चन नंबर इक्यावन इकसठ है, नूतन ब्रह्मचारी कृति के लेखक हैं, तो नूतन ब्रह्मचारी कृति के लेखक कौन है? तो बालकृष्ण भट्ट। क्वेश्चन नंबर बासठ है, कचहरियों में हिंदी प्रवेश आंदोलन का मुख्य पत्र किस पत्र को कहा जाता है? तो ये पत्र है किसको कहा जाता है? तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। मुख्य पत्र भारत मित्र है, इसमें ऑप्शन में नहीं दिया है। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, संयोगिता स्वयंवर है, तो क्या है? एक नाटक है। क्वेश्चन नंबर चौंसठ है, ब्राह्मण के संपादक थे, तो ब्राह्मण के संपादक थे प्रताप नारायण मिश्र। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, आनंद कादम्बिनी के संपादक थे, इसके संपादक पूछा जा रहा है, तो आनंद कादम्बिनी के संपादक थे प्रेमघन। क्वेश्चन नंबर छाछठ है, कविता के लिए खड़ी बोली के पक्ष में आंदोलन की शुरुआत की, तो ये आंदोलन की शुरुआत की गई थी अयोध्या प्रसाद खत्री ने, अयोध्या प्रसाद खत्री ने। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, जगत सचाई सार कविता के रचयिता हैं, तो इसके रचयिता हैं श्रीधर पाठक। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, स्वच्छंदतावाद की विशेषता नहीं है, तो ये विशेषता नहीं है पूछा जा रहा है, तो वह है ब्रज भाषा में रचना। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, निम्नलिखित में पुल्लिंग शब्द है, तो पुल्लिंग शब्द पूछा जा रहा है, तो इसमें पुल्लिंग शब्द आपका व्यय है। क्वेश्चन नंबर सत्तर है, ध्रुव चरित्र के रचयिता हैं, तो इसके रचयिता है नरोत्तम दास। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, कृष्ण गीतावली नामक काव्य कृति के रचयिता हैं, तो इसके रचयिता हैं तुलसीदास। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, जाति विलास के रचयिता हैं, तो जाति विलास के रचयिता पूछा जा रहा है, तो ये है देव।
क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है, किस रचना और छंदों को अजाब घर कहा जा सकता है? तो ये कहा जा सकता है रामचंद्रिका को। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, कई चिंतन एवं कला धाराओं का योगदान मिलता है, तो ये मिलता है कृष्ण भक्ति धारा में। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है, सुमिलित करने वाला, चलिए इसको सुमिलित करते हैं। जलज, ये इसका अर्थ होता है कमल का, ये है जलज। इसके बाद दिया है जलद, ये बादल का है, जलद ही समुद्र का है। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, नित्य प्रियति पुण्योई रहे आनन ओप उजास में अलंकार है, तो इसमें कौन सा अलंकार है? तो इसमें उपमा अलंकार है। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, अर्ध कथानक है, तो अर्ध कथानक क्या है? एक आत्मकथा है। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, इनकी कौन सी विशुद्ध सरस और शक्तिशालिनी ब्रज भाषा लिखने में और कोई कवि समर्थ नहीं हुआ? आचार्य शुक्ल ने किस कवि के बारे में यह टिप्पणी की है? तो ये टिप्पणी की है घनानंद के बारे में। क्वेश्चन नंबर उन्यासी है, सीख लीनो मीन मृग खंजल कमल नयन, सीख लीनो जस और प्रताप को कहानी है, ये पंक्तियाँ किस कवि की है? ये है कवि का नाम है ठाकुर। क्वेश्चन नंबर अस्सी है, भिखारी दास की रचना है, तो भिखारी दास की रचना का नाम पूछा जा रहा है, तो वह है काव्य निर्णय। क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, नैन नचाई कयो मुस्काई लला फिर आयो खेलन होरी, ये पंक्तियां किसकी है पूछा जा रहा है इसमें, तो ये पंक्तियां पद्माकर की है। क्वेश्चन नंबर बयासी है, फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किस वर्ष में हुई? तो ये हुई थी अठारह सौ ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर तिरासी है, भाषा योग वशिष्ठ के लेखक हैं, तो भाषा योग वशिष्ठ के लेखक का नाम पूछा जा रहा है राम प्रसाद निरंजनी। क्वेश्चन नंबर चौरासी है, राहुल जी ने हिंदी भाषा का प्रथम कवि किसे स्वीकार किया है? तो ये प्रथम हिंदी ये स्वीकार किया है सर हप्पा को। क्वेश्चन नंबर पचासी है, हिंदी साहित्य के प्रथम काल को आदि काल नाम किसने दिया है? तो ये दिया गया है किसके द्वारा? हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। क्वेश्चन नंबर छियासी है, विसलदेव रासों में किस शैली का प्रयोग किया गया है? तो विसलदेव रासों में किस शैली का प्रयोग किया गया है? तो इसमें जो है गेय शैली का प्रयोग किया गया है। क्वेश्चन नंबर सतासी है, सुमिलित करने वाला, चलिए इसको सुमिलित करते हैं। दस कुमार चरित्र, तो इसके राइटर हैं भवभूति। नैस नैषधि चरित्र, तो इसके जो है लेखक हैं श्री हर्ष। उत्तर रामचरित इसके दंडी। इस प्रकार ये दस कुमार सारे इसका दस कुमार चरित्र के राइटर या लेखक हैं दंडी हैं। और नैषधीय चरित्र इसके राइटर हैं श्रीहर्ष और उत्तर रामचरितमानस के भवभूति लेखक हैं इसके। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी है, भक्ति के स्रोत को दक्षिण से उत्तर भारत में प्रशासित होने के सिद्धांत का समर्थन करने वाले विद्वान हैं, इनके हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। क्वेश्चन नंबर नवासी है, मध्यकालीन बौद्ध का स्वरूप के लेखक हैं, तो इसके लेखक का नाम पूछा जा रहा है, तो ये है हजारी प्रसाद द्विवेदी। क्वेश्चन नंबर नब्बे है, पद्मावत है, तो पद्मावत एक त्रासदी है। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे है, भक्ति काल के किस कवि ने संस्कृत को छोड़कर भी संस्कृत के शास्त्रीय परंपरा का निर्वहन किया, तो वे थे तुलसीदास। क्वेश्चन नंबर बानवे है, भक्ति काल में गृहस्थ जीवन जैसा सुंदर चित्रण सूरदास से में मिलता है, वैसा ही आधुनिक काल के किस कवि में यह मिलता है, ये मिलता है मैथिली शरण गुप्त। क्वेश्चन नंबर बानवे तिरानवे है, विनय पत्रिका की भाषा थी, तो इसकी भाषा ब्रज थी। क्वेश्चन नंबर चौरानवे है, ध्रुपद गायन का संबंध किस भाषा से है, तो इसका है ब्रज भाषा से। क्वेश्चन नंबर पंचानवे है, बरवे नायिका भेद के रचनाकार हैं, तो इसके रचनाकार का नाम है रहीम। क्वेश्चन नंबर छियानवे है, रहीम कृत मदनाष्टक की भाषा है, तो वह भाषा है खड़ी बोली। क्वेश्चन नंबर संतानवे है, छित स्वामी किस धारा के कवि हैं, तो ये है अष्टछाप धारा। क्वेश्चन नंबर अंठानवे है, रामचंद्र वर्मा एक प्रसिद्ध हैं, तो क्या है, तो एक कोशकार के रूप में। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है, हिंदी शब्दानुशासन के लेखक हैं, तो इसके लेखक है किशोरी दास वाजपेयी। क्वेश्चन नंबर सौ है, रीतिकाल की रीति सिद्ध काव्य धारा के कवि हैं, तो वह है बिहारी। क्वेश्चन नंबर एक सौ एक है, नहुस नाटक के नाटककार हैं, तो वह है गोपाल चंद्र उर्फ गिरिधर दास। क्वेश्चन नंबर एक सौ दो है, लोकायतन के रचयिता हैं, तो लोकायतन के रचयिता पूछा जा रहा है, तो सुमित्रा नंदन पंत। क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन है, आंसू है, तो आंसू क्या है, तो आंसू एक प्रकार के मुक्त काव्य संकलन है। क्वेश्चन नंबर एक सौ चार है, निराला की अंतिम कविता है, तो निराला की अंतिम कविता है पत्रखंडित जीवन का विष बुझा हुआ बुझ, बुझा हुआ है। क्वेश्चन नंबर एक सौ पाँच है, काला आ, कला और बूढ़ा चांद के लेखक, तो इसके लेखक थे सुमित्रा नंदन पंत। क्वेश्चन नंबर एक सौ छः है, महादेवी वर्मा का प्रथम काव्य संकलन है, तो इनका प्रथम काव्य संकलन निहार। क्वेश्चन नंबर एक सौ सात है, नूतन ब्रह्मचारी है, तो नूतन ब्रह्मचारी है उपन्यास के। क्वेश्चन नंबर एक सौ आठ है, भूतनाथ उपन्यास के रचयिता हैं, तो भूतनाथ उपन्यास के रचयिता हैं देवकी नंदन खत्री। क्वेश्चन नंबर एक सौ नौ है, श्री वेंकटेश्वर समाचार प्रकाशित होता था, ये प्रकाशित होता था बम्बई से।
क्वेश्चन नंबर 110 है, प्रेमचंद्र की कृति जिसे ब्रिटिश शासन द्वारा जब्त कर लिया गया था, तो वह कृति का नाम है सोजे वतन। क्वेश्चन नंबर 111 है, मृगनयनी उपन्यास के रचनाकार हैं, तो इसके रचनाकार का नाम है वृंदावन लाल वर्मा। क्वेश्चन नंबर 112 है, खेत रहना मुहावरे का अर्थ है, तो इसका अर्थ है युद्ध में शहीद होना। क्वेश्चन नंबर 113 है, खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य है, तो इसका प्रथम महाकाव्य होगा प्रिय प्रवास। क्वेश्चन नंबर 114 है, द्विवेदी युग के संपूर्णता प्रतिनिधित्व कवि हैं, तो संपूर्णता प्रतिनिधित्व कवि का नाम था मैथिली शरण गुप्त। क्वेश्चन नंबर 115 है, भारत भारती में किस भावना की रूपरेखा प्रस्तुत है, तो इसमें जो है राष्ट्रीय भावना प्रस्तुत है। क्वेश्चन नंबर 116 है, संपत्ति शास्त्र के लेखक हैं, तो इसके लेखक हैं महावीर प्रसाद द्विवेदी। क्वेश्चन नंबर 117 है, निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द कौन सा है, तो इसमें शुद्ध शब्द आपका है पूजनीय। क्वेश्चन नंबर 118 है, गोबर प्रेमचंद्र के किस उपन्यास का पात्र है, तो ये पात्र है गोदान का। क्वेश्चन नंबर 119 है, हिंदी नवरत्न के लेखक कौन है, तो इसके लेखक हैं मिश्र बंधु। क्वेश्चन नंबर 120 है, अभिन्न शब्द का संधि विच्छेद होगा, तो इसको होगा अभित प्लस नौ। क्वेश्चन नंबर 121 है, रत्नाकर कृत गंगावतरण किस छंद में लिखा गया है, तो ये लिखा गया रोला। क्वेश्चन नंबर 122 है, अवधि का निजी छंद है, तो अवधि का निजी छंद है बरवे। क्वेश्चन नंबर 123 है, निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द इसमें ढूंढना है, तो शुद्ध शब्द आपका इसमें है जी जीविसा। क्वेश्चन नंबर 124 है, सरदार पूर्ण सिंह विख्यात हैं, तो ये विख्यात हैं निबंधकार के रूप में। क्वेश्चन नंबर 125 है और अंतिम क्वेश्चन है, काशी नगरी प्रचारणी सभा की स्थापना हुई थी, तो ये हुई थी अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में। तो ये था tgt hindi 2004 का solved paper. तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक कर अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।